जब स्टार्ट करते हैं डिजोलीशन ओफ पार्टनर्शिप फर्म ऐले तो मतलब समझते हैं डिजोलीशन ओफ पार्टनर्शिप फर्म का क्या है कंसेट देखने ऑफिस अंस्टार्ट देखने डिजोलीशन ओफ पार्टनर्शिप फर्म नाम से पता चल रहा है कि बिजनस है जो बंद होने वादा है तो बंद करना है और बंद करके जो भी पैसा आएगा आपको बाट नहीं सकता है क्यों सेट को नहीं बाड़ सकता है कि बिजनस को बाहर वाले को पे करना होगा आया नहीं तो जब भी बिजनस बंद करोगे तो उसका इस प्रोसेस एक सिस्टम में जो अपने वो फॉलो करता है तो अब आपके लिए इतना समझो कि डिजनस पार्टनर्शिफ फर्म के अंदर वो जो दुकान बंद होने वाला है वह आपका बैलेशिक दिया रहेगा तो आपका दुकान है आपको इसको बंद करने कर आप दुकान बंद करने के लिए पहला आप क्या करोगे दुकान से सब बाहर निकालूगा या तो मैं अपने घर पे रखोंगा या कहीं पर जाके इदर टेंप्रारी जमागरगे रखोंगा चोड़ाओं में अभी इदर रखता हूँ घर जगा नहीं है गोड़ाओं में रखता हूँ बराबर तो डिजनस पार्टनर्शिफ फर्म में क्या जितना भी सामान है तो निकालेंगे चोड़ा सा गुड़ाओं में जाके जमा करेंगे या अपने घर पे रखेंगे यह दुगान बंद हो गया भाई इसको शटल लग जया बटी सामान को क्या कर लेगा तो थोड़ी घर पे रख सकता हो कुछ सामान जो घर भी यूज़ कर स जिसको जिसको उधार दिया था या जिससे उधार लिया था उसको भाई पैसा दे दो clear समझ या पे करने का फिर भी पैसा बज गया अरे बज़िया ठीक है जो पार्टनर है बैथ को देखना ले तो इतना ले तो इतना ले बाट की फितम करो कि अंदर आपको कुछ steps है जो follow करने जो मैंने अभी बड़बड किया कोई सेम जीज आपका step है जिसमें पहला step है तू सॉल बिज़िशन step number one है balance sheet खाली करो balance sheet मतलब दुकान खाली करो समझ मैं balance sheet खाली करो step number two है assets बेचो assets बेचो मतलब क्या करनेगा सुना ली भाई मेरे बाद जितने भी assets है जितना भी property है सब बेचो जैसे मैंने आपको बता है भाई दुकान खाली किया property पड़ाई क्या करो बेचो बाद समझा asset बेते बाद क्या आएगा पैसा आएगा उस पैसे सी क्या करो liabilities pay करो liabilities pay कर समझ में आएगा उसके बाद closing पहला closing extra कोई account अगर आपने बनाया तो पहला extra account close होगा दूसरा realization account close होगा जिसमें अपने को profit या loss पता चलेगा उदर से हम आ जाएगे partners capital में partners capital में जो भी balance आएगा उसको transfer करेंगी cash or bank में और cash or bank account tally हो जाएगा आपास समझ में आया क्या अब इसमें क्या-क्या account बनता है तो इसमें account बनता है एक realization account एक partners capital account और एक है cash or bank जो tally होनी होता है अब यह realization आपके लिए आपका go down है जैसे में आपको बता है दुकान बंद किया और जाके सामान go down पे रखा या घर पे रखा तो यह आपके लिए as a go down treat करना है तो जो भी आप business को खाली करोगे और कहा लाके रखोगे realization है बेचोगे तो कहां से भीचोगे go down से पैसा आएगा यहीं पे आने वरा है मतलब आपके लिए business होनी है जो भी खर्चा जो भी फाइदा कुछ भी होने होना है सब realization है ठीके asset आया था debit तो असे जाएगा liability आया था credit जाएगा जो भी कुछ करना है सब गोडा होन याने के realization account से ही clear है क्या है इसमें कुछ format मैंने पहले से लिक्या रखा आप लिख होगे तो आपके ली भी अच्छा है पेदा 2 sundry asset by sundry liabilities 2 sundry asset by sundry liabilities 2 sundry asset by sundry liabilities 2 cash a bank 2 cash a bank 2 cash a bank 2 cash a bank अगर इतना लिख रहे हैं तब 90% काम खतम आपके लिए फिर से एक बार 2 sundry asset by sundry liabilities 2 sundry asset by sundry liabilities 2 sundry asset by sundry liabilities 2 cash a bank 2 cash a bank 2 cash a bank 2 cash a bank इदर कुल भी नहीं इदर balance brought down लिखना होता है स्टार्ट करते हैं सम government textbook में page number 221 सम number 4 देखते question क्या है following is the balance sheet of Swara and Swaraj as on 31st of March 2018 balance sheet बना के दिया है liabilities amount asset amount दिया है paragraph में दिया है 1st April 2018 को the firm was dissolved firm dissolved हो गया हमारा पहला काम चैया है sir हमारा पहला step है balance sheet खाली करो question में क्या दिया हो important नहीं है balance sheet को फूरा खाली करो बोले तो दुकान बंत करो resolve हो गया तो दुकान बंत करना है बंत करना मतलब balance sheet को खाली करना है जितने भी assets है सब go down में जाएगा go down मतलब realization about में जाएगा समझ में आगया सारे assets को खाली करते start करेंगे asset side furniture है goodwill है bank bank balance में चले जाएगा goodwill goodwill debtors stock इतना ही furniture कितना 6,000 patent 1,200 2,000 3,800 5,000 अब debtors के अंदर जरा एक ध्यान देना debtors 3,800 less RDD दिया है तो अगर आपने 3,800 इदर भी खाये तो RDD वह बाजु भी खेंगे net value लिखा तो भी चलता है कोई problem नहीं आएगा बढ़ेंगे उसके बार liability side हो जाएगे पहला है capital अब capital को तो आप go down में रख सित्या capital में capital में चले जाएगा buy balance is brought down 6,500 5,000 स्वरा और स्वराज स्वरा स्वरा पार्टनर्स का हग होता है तो जितना भी तुमारा reserves कोई भी reserve है इसके बड़ पूरा हग इसका है पार्टनर्स का है partners account में चले जाएगा credit पे दिया है तो credit side पे buy general reserves कितना है general reserve general reserve 2000 को कौनसे ratio में डिवाइट करेंगे तो यातों पहलव में profit sharing ratio दीना ओना थी अगर नहीं दिया तो equally divide करेंगे partner हमेशा याद रखो अगर partner में business को किसी भी तरा का loan दिया है तो उसके लिए एक special account, अलग से account बनाएंगे मतलब partners का कोई भी loan होगा तो उसके नहीं जोगे extra account बनाएंगे partners loan account यहाँ एक rough में partner loan account बना लगाँँगे इस वरा loan account अग loan credit site पे दिया, तो balance भी credit site पे जाएगा बाइ, बैलेंस, ब्रॉट डाउं कितना है? 2000 उपे सर आपने मादा दुकान खाली करने का गोडाउं में रखने का मैं लहाँ सब गोडाउं में जा रहा है लेकिन जो जिसका है पहले उसके अकाउंट आदे तो उसके अलावा कुछ बज गया बैलेंस, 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 बैलेंस इसका टोटल हो जाएगा चाहर है ठीक है आजो यहां तक सबको क्लियर है क्या हुआ अब तक आप ते मैंने कुश्चन भी रीड नहीं किया है खाली इतना मालबड़ा सुना लिए डिसलूशन है इतना यह न क्या है जेगा है तो जायसा लिए जटना में बीच एंगे अगर कुश्चण में स्टियरन जाय है स्वारा तुक ओवर पेटेंग्स एक राल्यू ऑफ 2,000 स्वारा बुल रही है कि भाई तेरा पेटेंट है जैसे मैंने आपको बताया था क्या है कुछ कुछ प्रॉपर्टी जो में मेरे घर पर यूज कर सकता हूं तो बिजनस को बोलोगा आजा यह मेरे को दे दे तेरे को इतना पैसा देता हूं तो यहां पी पार्टनर ने क्या किया पेटेंट 2,000 बर में ले पे चला गए अब पेटेंट क्या है आपका असेट आया था डेबेट आप देख सकते ही सब असेट आया था डेबेट अभी ले ले जा रहा है कौन ले जा रहा है सवरा ले जा रहा है पार्टनर ले जा रहा है असे आया था डेबेट ले जा रहा है तो क्रेडिट तो बाई सवरा क्या बिजा लगा है क्या लेके जा रहे पेटेंट कितना 2,000 इधर क्रेडिट दूसरा एक देख देने का है डेबेट सोरा आपने किनना दोहन साथ मास समझ में आयाएगे आगे बढ़ते हैं next the assets will realize as a dirt asset realize हुआ कुंसा कुंसा asset realize हुआ furniture, goodwill, stock, data realize वह मतलब बेचा realize वह मतलब बेचा मैंने furniture बेचा मैंने goodwill बेचा मैंने stock बेचा मैंने data बेचा अब बेचा ना अया थाट तेबीद furniture आया थाट łीपीट data आया थाट eबीट stock आया थाट डेवीट अब बेचा वह जा रा थाए inheritance so buy cash of bank furniture बेचा का पैसा अवह था goodwill Mesmer data punk stock furniture It is like 7000 7000, 3000, 4000, 4000, 3000 Total कितना हो गया, देखो जड़ा 17000 हो गया इधर credit दूसरा एक देने का debit बेचा तो क्या आया, ऐसा आया, cash आया आपक आपक डेट, total तूराइशन अपाउंस, कितना 17000 समझ में आगया कि सुना ली बड़े की सुना ली, उसके बाद क्या दिया आगे Creditors were paid off at a discount of 10% and other liabilities were paid in full Creditors को हमने 10 तका discount में pay किया और जो दूसरा liabilities था, उसको पूरा pay किया Creditors या liabilities pay किया Liabilities था credit, pay करने के लिए debit Liabilities था credit, pay करने के लिए debit तो 2 cash आया, उलिल के रखा है यहाँ पे Creditors और Bills Payable समझना आया क्या Bills Payable पूरा pay किया मतलब 1000 रुपया पे किया और Creditors को 10 तका discount में pay किया 3000 देना था, 10 तका discount का खुल calculate कर सक्यों 3000 पे 300 रुपया discount दिया है मतलब 2700 रुपया पे किया है तो 2700 रुपया बराबर इधर debit दूसरा effect देना रहा है रुपया पे किया तो पैसा जाएबा हाई, Realization रुपया कितना पे किया? 3700 Clear हुआ क्या? आप प्रोसेस को अगर दिमाग में रखोगी तो सेम जैसा बुल रहा हूँ ऐसी वाद सबसे पहला हमें balance sheet खाली कर दिया दुकान खाली किया उसके पाद assets बेचा बेचके पैसा आगया आपके पास अब पैसा है तो आपने क्या किया? लाइबरीटीस पे गया लाइबरीटीस पे करने ने डेबिट इधर डेबिट दूसरा एपक देना दा प्रडिट पैसा गया आपके आपके अशरा आइक अकाउंट बराबरे उसके अलावा और एक चीज होगा जब यह सब चीज करतेगा तो इसमें ना खर्चा होता है जैसे मैंने टेंपरररी गोटाउं लिया है तो उसको रेंट देना पड़ सकता है राइट वील भरना पड़ सकता है तो उसे हम तो कहते हैं Dissolution expenses जा कहते हैं वह भी मुझे पे करना पड़ेगा अब पे करना है तो वापस से आप देख सकते हो इदर डेवी आपने पहले से लिखे रखा है खर्चा है इसमें इदर डेवी दूसरा एफ़ेक देने गा है पैसा जाएगा उसके बारे में कुछ ना कुछ तो बोला ही होगा Yes Expenses of Realization amounted to Rs.1500 which is born by स्वराज अब यह यहाँ पे नया वड़ा गया स्वराज ने पे किया normally हमारे cash से जाने वाला था पड़ यहाँ पे cash में पैसा नहीं गया किसने पे किया स्वराज में पे किया business के लिए तो खर्च चाहिए जो भी खर्च है इदर आजेगा debit but अब इदर cash cash bank में लिखेंगे यहाँ पे लिखेंगे to स्वराज capital समझ में आये क्या buy to स्वराज capital कितना है तो यहाँ के dissolution expenses कितना 1500 इदर debit दूसरा effect देनी आए स्वराज की capital में by realization account स्वराज में 1500 basic समझ में आये क्या सबको सर्थ हमने format लिखा था आपने पर टू cash or bank लिखा तो डैश करके नीचे लिख तो 200 आज capital तो भी चलेगा आईसा ने बलो आपने format लिखा था समझ में आगे format इस question में नहीं आया अगले question में आ जाएगा cash or bank की आने बादा clear अब हमको क्या करना है सब एग्जेस्ट में फटम हो गया बढ़ हमको पहना काप यह करना है कि देखना है कि मैंने क्या सारे assets देच दी है क्या तो जरह देखो furniture बेच गया हाँ पेटेंस हाँ सारे assets बिख गया सारे liabilities पे हो गया सारे liabilities में दो ही liabilities है RDD liabilities नहीं है बराबर है तो यह तो पे हो गया तो यह creditors of bills payable भी पे हो गया है अब एक liabilities बज गया है स्वेस्वरा का loan यह pay करना पड़ेगा क्यूंकि business बंद करते हैं पहले जिसका वे उधार दिया है उसको pay करना है अब liability है credit pay करना है debit to cash or bank account कितना है दो हसार इजर debit दुसरा effect नहीं का है credit by swara loan कितना दो हसार यहां तक सब को clear है अब normal हो गया है मैंने आपको पहले बताया था पहले balance sheet खाली करो asset feature liabilities pay हो गया है closing में extra account पहले से tiny हो गया realization account close करेंगे partners capital close करेंगे cash or bank account चलो start करते है realization account close दो-जिरो कितना 18000 अब देखते है कौन से side का total जादा है यहां पर 18 18000 20 20 20 2200 अल्मोस्ट आसपास ही दीख रहा है 23200 20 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 25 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 दूसरा इपेक जिने गाए क्रेडिट, वाई, कैश और बैंक्स और इश्ट, वाई, कौन यह स्वरा क्यापिटल, पार्टनर्स क्यापिटल अकाउंट लिक के स्वरा, और स्वराच, उदर डेबीट है तो इधर क्रेडिट होगा, पांच हजार और साथ हजार पांच सो, दो जिरो, दो जिरो, तो दो जिरो, साथ और पाच, बारा, एक उपर, तीन और एक चार, चार और दो, छे, छे और दो, आट और एक, अठ्वरा हजार, समझ में आया